Hi guys, welcome back to my channel breakfast to dinner recipes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ super crispy bread roll बनाने की रेसिपी, जो कि ऑल टाइम सबकी फेवरेट होती है। तो आप इसको इवनिंग में भी बना सकते हैं और मॉर्निंग Breakfast में भी बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात bread roll की ये है कि आप उसको आधे एक घंटे तक भी रखेंगे ना, तभी भी क्रिस्पी ही रहेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे bread roll बनाने के लिए मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, लगभग मैंने चार से पाँच आलू लिए हैं, बिल्कुल मीडियम साइज़ के लिए हैं। और उसके बाद में जब ये आलू अच्छे से ठंडे हो जाएंगे ना, उसके बाद में ही हमें इसको मैश करना है। तो इस तरीके से हम हाथ से इसको मैश करेंगे, इसमें ग्रेट वगैरह करने की कोई नीड नहीं होती है, बस अच्छे से हमें इसको मैश कर लेना है। और देखिए मैंने सारे आलू को यहाँ पे मैश कर लिया। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने यहाँ पे डाला है घी, और यहाँ पे आप या तो बटर का यूज़ करेंगे या फिर जो देसी घी होता है ना उसी का यूज़ करेंगे। इससे जो आलू की फिलिंग होगी ना उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे डाला आधा चम्मच जीरा और थोड़ा सा हींग। जीरा डालने के जीरा और हींग डालने के बाद में मैंने यहाँ पे आलू को डाल दिया जो मैंने अच्छे से मैश करके रखे थे, और इसको एक बार थोड़ा इस तरीके से घी में मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे तीस सेकंड के लिए हमें आलू को घी में भूनना है। उसके बाद में डालना है हमें नमक स्वाद के अनुसार, और फिर से हमें नमक के साथ में इसको भूनना है। Then उसके बाद में हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। इससे क्या होगा ना, जो घी है आलू में उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ जाएगी और उससे टेस्ट हमारा जो आलू की स्टफिंग का है ना वो बहुत अच्छा इन्हेंस हो जाएगा। तो पहले हमें घी में भूनना है, उसके बाद में इसमें मसाले ऐड करने हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से आलू को भून लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस तीस सेकंड के लिए पहले भूना था और नमक डालने के बाद तीस सेकंड भूनना है। उसके बाद में मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच chilli flakes और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर डाला है और वन फोर्थ टी स्पून मैंने यहाँ पे डाला है garam masala, साथ में एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। उसके बाद में हरी हरी मिर्च डालने के बाद हम इसको भून लेंगे अच्छे से। ये अब हमें अच्छे से भूनना है तो एक से दो मिनट तक इसको लगातार भूनना है। उसके बाद में जब ये भुन जाएगा तो हमने यहाँ पे एक बारीक चॉप की हुई onion डालनी है। तो यहाँ पे मैंने प्याज सबसे लास्ट में डाली है क्योंकि जो हमें प्याज का क्रंचीनेस है ना वो चाहिए, वो हम उसको ख़त्म नहीं करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे लास्ट में प्याज डाली है गैस को ऑफ करने के बाद। और यहाँ पे देखिए जो हमारे आलू हैं वो बहुत अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम यहाँ पे इसको एक अलग से बर्तन में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए कितने अच्छे से हमारे आलू एकदम भुने और कितना अच्छा सा कलर आया है इसमें। तो यहाँ पे मैंने उस आलू को ठंडा होने के लिए रख दिया। तब तक हम यहाँ पे bread ले लेते हैं। तो जितने भी हमें bread roll बनाने हैं ना उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे bread ले लेंगे और इनके जो bread के कॉर्नर्स होते हैं उनको कट कर देंगे। देखिए मैंने सारी bread को एक साथ रख लिया है और फिर इसी तरीके से एक अच्छे से इनको स्टैकिंग कर लेनी है इनकी। उसके बाद में इस तरीके से कॉर्नर्स को कट कर देना है। और ये ना बहुत ही, आप चाहें तो कॉर्नर्स के साथ भी बना सकते हैं, बट अगर अच्छे से प्रॉपरली शेप चाहिए हमें तो उसके कॉर्नर्स को हटाना पड़ेगा। बाकी अगर आप सर्कल वगैरह में bread roll बनाते हैं तो आप कॉर्नर्स को रख सकते हैं, कोई ऐसा रूल नहीं है कि कॉर्नर्स निकालने ही हैं इसके। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो कॉर्नर्स है बिल्कुल निकल गए हैं और हमारी स्टफिंग भी बिल्कुल रेडी है, ठंडी हो चुकी है अच्छे से। तो हम इसको इस तरीके से जो भी हमें bread roll के अंदर स्टफिंग की शेप रखनी है ना, स्टफ अगर हमें गोल bread roll बनाने हैं तो गोल बना सकते हैं, अगर इस तरीके से थोड़ा लंबे बनाने हैं तो ये हम स्टफिंग इस तरीके से शेप में बना के रख लेंगे।
अब क्या करेंगे, एक बाउल में पानी लेंगे और यहाँ पे bread को हल्का सा डिप करना है हमें और फिर जो एक्स्ट्रा पानी है bread में उसको हमें इस तरीके से प्रेस करते हुए निकाल निकाल देना है। याद रहे कि bread की शेप बिल्कुल ख़राब ना हो और bread फटे भी नहीं, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए अब स्टफिंग लेंगे जो हमने बनाई थी और इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। पहले दोनों कॉर्नर्स को अच्छे से लॉक करेंगे, उसके बाद में हम साइड इसकी इस तरीके से लॉक कर देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने इस ये पलटा है और फिर दूसरी साइड को बंद कर दिया। अब इसको हाथ से अच्छे से प्रेस करेंगे जिससे कि जो ये है ना प्रॉपरली जो bread है वो अच्छे से लॉक हो जाएगी और कहीं किधर से भी नहीं निकलेगी इस तरीके से देखिए। और ये बहुत ईजीली बन जाते हैं और बनने में इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। स्टफिंग वगैरह बना के बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, बाकी जो bread को इस तरीके से रोल करने में ना बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी और सबको ही बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आती है। देखिए हमने यहाँ पे एक बना के रख लिया है। इस तरह इस शेप में भी बना सकते हैं आप चाहे तो, कटलेट जैसी शेप है ये। और अगर आपको सर्कल बनाना है तो अब देखिए मैं आपको इसका दूसरी शेप बना के दिखाती हूँ सर्कल में। तो यहाँ पे हमने एक bread लिया और उसको पानी में डिप करने के बाद में जो एक्सेस वाटर था वो हमने यहाँ पे निकाल दिया है। और इसके बाद में हम इसमें स्टफिंग फिल करेंगे। तो हम यहाँ पे सर्कल वाली स्टफ सर्कल में bread roll बना रहे हैं तो यहाँ पे हम गोल स्टफिंग लेंगे। उसके बाद में इस लड्डू जैसे लड्डू बना के इसको इस अंदर रख देंगे। फिर हम इसको चारों तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और बिल्कुल लड्डू जैसे हम बाइंड करते हैं ना उस तरीके से हम अपने हाथ को घुमाएंगे इस तरीके से। देखिए कितना ईजिली ये बन जाता है ना, बहुत ही ज़्यादा ईजिली एकदम से अच्छे से चिपक जाएगा स्टफिंग में और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो अगर आपको लंबे वाले bread roll नहीं बनाने उस वाली शेप के, तो आप इस तरीके की शेप के बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसको कोई भी बना लेगा ईजिली। तो हमने यहाँ पे सारे bread roll बना के रेडी कर लिए हैं। देखिए यहाँ पे सारे bread roll रेडी हैं। तो अब इसको फ्राई कर लेंगे। आप इसको बना के एक दिन के लिए रख सकते हैं और उसके बाद में जब आपका मन करे तब आप इसको फ्राई करके खा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक पैन में ऑयल लिया है और ऑयल हमारा मीडियम टू हाई फ्लेम पे होना चाहिए। तब हम उसमें ऐड कर देंगे सारे bread roll एक एक करके और इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे चार bread roll, जितने भी bread roll आराम से आ जाए ना एक बार में उतने हमें डालने हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जब तक ये सीखेंगे नहीं ना थोड़े डेलिकेट से होते हैं। अगर चम्मच थोड़ा ज़्यादा होंगे तो चम्मच इधर उधर लगेगा अगर हमारा स्पैचुला, तो ये थोड़ा फट भी सकते हैं। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है और धीरे धीरे से इसको थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करना है। तो यहाँ पे हम इसमें दोनों तरफ से कलर आने पे आ, आने के बाद में हम इसको निकाल लेंगे। और देखिए हमारे जो bread roll हैं वो बन के बिल्कुल रेडी हैं। ये मैंने फ्रिज में रखे थे बना के एक दो घंटे के लिए। उसकी वजह से क्या होगा ना, तो हम जो हमारे bread roll हैं वो आधा से एक घंटे के बाद भी क्रिस्पी रहेंगे, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होंगे। तो देखिए हमारे जो bread roll हैं वो बन के बिल्कुल रेडी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो चलिए इनको अब सर्व कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी bread roll हैं, आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए।
और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। देखिए कितने क्रिस्पी हमारे bread roll बने हैं। मैं इसको कट करके दिखाती हूँ। अंदर की स्टफिंग भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इसको किसी साथ भी सॉस, टमाटो केचप के साथ में या फिर हरे धनिया की चटनी के साथ या फिर चिली सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। And thanks for watching my video.